पुर्वांचल एक्सपरेस्मे को अप्रेल तक पीम करेंगे सुभाराम सीम योगी आदितिनाद पुर्वांचल एक्सपरेस्मे के निर्मार प्रगती का निरिक्षड करने पहुचे सीम योगी आदितिनाद ने अपने संबोधन में कहा कि प्रयास है कि 31 मार्च तक इसका निर्मार पूरा होगा इसके बाद यहां आउदोगी कलेश्टर बनाएंगे और अप्रेल में जब प्रधान मंत्री जी इसका लोकारपर करेंगे तो यह विकास का रोल माडल सावित होगा और यहां के युवाओं के लिए रोजगार के आउसर प्राप्त होंगे तो वहीं दूसरी तरफ आजमगर के सठियाओ छेतर में मोजारापूर में भी निरिक्षड करने पहुचे सीम और अधिकारियों के संग बैठक की जिसमें पुरवांचल एक्प्रेस में के निर्मार क कारेदाई संस्ता यूपिडा के अध्यक्ष और नीस अवस्ति मंडला युक्त बिजय विश्वास पंद डियाएजी सुभास चन्दूबे डियम और यस्पी भी उपस्तित हुए थे देखे पुरी कबर पौन पुरुईया नियूट पर ग्यानेंदर चतुरेदी के साथ सतीष चवान आजमगर उत्तर प्रदेश करेंगे तो दुनिया देखेगी कि अठारा में जिस एक्सप्रेस वे का निर्मान का संपन प्रारंब हुआ था तीन साल का लक्स से था और बैस्विक महामारी कोविड के बाब जो तीन साल से पहले ही हम इस एक्सप्रेस वे को जनता को समर्पित करते रहे हैं विकास का ये मॉडल देश और दुनिया के लिए आकर्षन का केंद्र बने का पूर्पित की संभावनाओं की विकासा की किरण है आज से धाई वर्ष पहले प्रधानमंत्री मोधी जी ने किसी आजमगड में इस एक्सप्रेस वे का सल अन्यास किया था मनवान करिए कि पिछले दो ढ़ाई वर्ष के दोरान पुरी तश्वीर आपको बदलती भी दिखाई दे रही होगी ये आपके विकास की जो अपिक्साईं थी उन अपिक्साओं पर पंक लगा करके विकास के साथ आप सब को जोड़ने का एक प्रियास है प्रदेश सरकार के द्वारा और इस दिस से आज मैं स्वयम भी इस एक्सप्रेस वेके निरिक्षन के कारिक्रम के साथ गाजीपूर से ही चला हूँ गाजीपूर मौव आजमगड होते वे फिर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं हम सब को इस बारे में ध्यान रखना होगा यह प्रिकास ही वास्तों में हम सब के जीवन में प्रिटन लाईगी और आजमगड अन्मान करिए अजसे तीन वर्स चार वर्स पहले तक आजमगड के नाम से लोग कामते थे आजमगड के नाम पर लोग किराए भी मकान नहीं देते थे यहां का युवा आगर कहीं जाता था राजमगड नाम बता देता था तो लोग उसको पिंडिश उड़ाते थे लेकिन अब आजमगड विकास की एक नहीं आसा की किरण के साथ आगी बढ़ रहा है और आसा की एक किरण एक्सप्रेस हुए यहां के गुड़्ों के क्विकास को एक नए उचायों तक मौँचाएगा हम आजमगड में विश्व टयाला जी दे रहे बिश्व टयाला एक लिए जमीन की समस्य आ रही है कि आजमड़ वासायों कौ सोचना चाहिए अब तक नहीं तो विश्विद्याला का कारे भी प्रारम हो गया होता आजमगर्ड वारानसी जौनपूर आजमगर्ड अंबेटकर होते वे लुम्बनी तक का जो एक हाईवे बन रहा है ये भी आजमगर्ड होते वे जा रहा है अने एक बड़े बड़े हाईवे गेंद्र और प्रदेश सरकार के द्वारा आजमगर्ड के साथ आजमगर्ड को ध्यान में रख करके बनाई जा रहे है ये इसलिए जिससे विकास की योचनाओं के माद्यम से हम यहां की अपिक्साओं और जनाकांसाओं की पूर्टी करने में सफल हो सकेंगे मेरा आप सबसे हेपी लोगा विकास हमारी प्रात्मिक्ता होने चाहिए और हम सब सकारात्मक सयोग इसके साथ करें यह सकारात्मक सयोग ही नकेवाल आपके लिए बर्के आने वाली पीड़ी के भोश्य के लिए भी बहुत निर्णायक सित्थ होगा आप से तक मुख्या एक्सप्रेस्वेग हम लोग बना करके तयार करें और एक्सप्रेस्वेग को बनाने के साथ यहां पर हर जन्पत में और दोगिक कलश्टर भी बिक्सित किया जाए जिसे और दोगिक निवेज और उसके माद्यम से पूरवे उत्तवर्देश के नौजवानों को रोजगार और नौकरी की संभावना को भी उसके साथ जोड़ा जा सके इसकी तैयारी की जारी युद्धस्टर पर तैयारी की जारी है और अजुशित इससे मैं इहां पर आपके बीच में इस एक्सप्रेस वेके निरिक्षण के लिए आया हूं आप सभी इस अवसर पर आये हैं आप सब का महर्दे से विनंदन करता हूं आप सब को मैं हिर्दे से पधाई भी देता हूँ अपने सुपकामनाई भी देता हूँ और विश्वाज बेक्त करता हूँ कि जब हम लोग अप्रेल मा में पधान मंत्री मोधी जी के करकमनों से फिर से इस एक्सप्रेस वे का उद्गाटन करेंगे तो दुनिया देखेगी कि 18 में जिस एक्सप्रेस वे का निर्माण का संपन हुआ प्रारम हुआ था तीन साल का मक्स से था और बैस्विक महामारी कोविड के बाबजूत तीन साल से पहने ही हम इस एक्सप्रेस वे को जंता को समर्पित कर दे रहे हैं विकास का ये मॉडल देश और दुनिया के लिए आकर्शन का केंदर बनेगा और पुर्वी उत्तर प्रदेश के नौजवानों के लिए रोजगार और नौकरी की ब्यापक संभावना को लेकर क्या आगे आएगा आज की सौसर पर आप सब को मैं एक बार फिर से इरदे से बढ़ाई देता हूँ अपनी सुख कामना है देता हूँ धन्यवाद जएगे